घमासान डॉट कॉम के खास news bulletin में आज हम आपको बताते हैं कि मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान की पहल पर कोरोना संक्रमण लॉकडाउन प्रारंभ होते ही गरीब बेसहारा व्यक्तियों को निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराने के लिए खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग द्वारा भोजन राहत हेल्पलाइन प्रारंभ कर दी गई है, जिसका टोल फ्री नंबर है एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन दो सात नौ सात। इस नंबर पर एफ एक आठ एक सी एम हेल्पलाइन नंबर के माध्यम से प्रदेश में अस्सी लाख पिचहत्तर हजार से भी ज़्यादा ज़रूरतमंद लोगों को पका हुआ भोजन एवं राशन सामग्री पहुंचाई जा चुकी है। प्रमुख सचिव खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण श्री शिव शेखर शुक्ला ने बताया है कि इकतीस मार्च 2020 से प्रारंभ की गई इस हेल्पलाइन नंबर को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए इसके साथ चीफ परिचित सीएम हेल्पलाइन नंबर एक आठ एक को भी जोड़ा गया है। इन दोनों नंबरों से प्रदेश के किसी भी कोने में रहने वाले कोई भी ज़रूरतमंद भोजन या खाद्य सामग्री के लिए अपनी समस्या दर्ज करा सकता है। उन्होंने बताया है कि भोजन एवं राहत सीएम हेल्पलाइन के माध्यम से 17 अप्रैल 2020 तक प्रदेश में साठ हज़ार से भी ज़्यादा कॉल रिसीव किए गए हैं, जिसमें भोजन व्यवस्था से संबंधित पचास हज़ार से भी ज़्यादा कॉल का तुरंत निराकरण कर लोगों को राहत पहुंचाई गई है। दो सौ इक्यानवे समाज सेवी संस्थाओं ने पहुंचाया लगभग 27 लाख लोगों तक भोजन पैकेट। प्रमुख सचिव श्री शुक्ला ने बताया है कि राज्य सरकार द्वारा इस टोल फ्री नंबर का उपयोग कर जरूरतमंद लोगों को ऐसी सामाजिक संस्थाएं एवं व्यक्ति जो मानवता के लिए कार्य करने के लिए इच्छुक हैं, उन्हें जोड़ने का भी कार्य किया गया है। आज प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में कार्यरत दो सौ इक्यानवे समाजसेवी संस्थाओं इस अभियान से जुड़कर जरूरतमंद लोगों तक पका हुआ भोजन के पैकेट उपलब्ध करा रही हैं। उन्होंने बताया है कि 17 अप्रैल तक छब्बीस लाख तेरह हजार भोजन के पैकेट समाज सेवी संस्थाओं द्वारा बांटे जा चुके हैं। इस हेल्पलाइन नंबर के माध्यम से सर्वाधिक भोजन पैकेट का वितरण इंदौर जिले में हुआ है। इंदौर में पाँच लाख सत्तर हजार से भी ज़्यादा पैकेट का वितरण किया जा चुका है। खाद्य विभाग भी बांट चुका है पचास लाख से ज़्यादा खाद्य सामग्री के पैकेट। प्रमुख सचिव श्री शुक्ला ने बताया है कि समाज सेवी संस्थाओं के अलावा जिला कलेक्टर एवं स्थानीय निकाय द्वारा प्रत्येक जरूरतमंद को पका हुआ भोजन खाद्य सामग्री मुहैया कराया जा रहा है। अभी तक जिलों में पचास लाख से भी ज़्यादा खाद्य सामग्री के पैकेट विभागीय अमले द्वारा वितरित किए जा चुके हैं। ये क्रम लगातार जारी रहेगा और बढ़ता भी रहेगा। ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहिए Ghamasan dot com।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.